फ्रेंड्स आज के जमाने में काले घने और लंबे बाल सबको पसंद है और लड़कियों को तो ज़ादा तर और आज़कल तो लड़के भी लंबे बाल रखने लगए हैं तो इसलिए मैंने सोचा आप के लिए ले के आती हूँ काले घने और लंबे बालों का राज जो मैं भी ट्राइ करती हूँ और आई होप आपको भी वीडियो पसंद आएगी तो देखिए और समझेगा पूरी प्रेसेस को बहुत ही ऐसान सा घरेलून उसका है जिससे आपके ब पाल हो जाएगा बहुत ही है लडी साइनी और घने और लंबे आप सोच भी नहीं सकते हो आपकी हेर की लेंग इतनी ज्यादा ग्रोथ होगी इतनी ज्यादा बढ़े गे ना कि आपको बार बार कट करवाने पड़ेगे और मैं भी मन्त में दो बार हेर कट करवाती हूँ और अब मैं ले रही हूँ ऐलो वेरा और ऐलो वेरा में जितने प्राकृतिक गुण होते है वो तो आप सभी जानते हो ऐलो वेरा का यूज बहुत सी दवाई बनाने में भी किया जाता है और आपके बालो के लिए बहुत ही जादा फायते मन्त होता है जो आपके बालो को ब करके इसके अंदर का पूरा जेल निकाल लेंगे ये देखिए इस तरह से अराम अराम से सारी प्रसेस में आपको बता रही हूं और ये जो आप यूज करोगे ना तो रिजल्ट खुद पे खुद आप देखोगे बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको इसका मिलेगा तो ये फट आफट सी सारा जेल हम निकाल लेते हैं अब हमने जेल निकाल लिया है तो अब हम आगे के प्रोसेस पे चलते हैं ये देखिए मैंनी लेए एक कोटोरी गुड़ हैल के फूल और एक कोटोरी सरसोका तेल और आधा कोटोरी हमारे पास अलोवेरा जेल है अब हमें आगी क्या करना है देखते जाएगा ध्यान से एक कड़ाई में हमें अच्छे से सरसोके तेल को पहले पकाना है जब तेल अच्छे से पक जाएगा उसके बाद हमें इसे एक ये दो मिनिट के लिए ठेंडा होने के लिए छोड़ना है ताकि जब हम इसमें अलोवेरा मिक्स करें तो छीटे ना लगे और आपका हाथ ना जल जाए तो हमारा तेल पक चुका है और अब मैं बंद कर दूँगी हमने ठंडा भी कर लिया है बीच में वीडियो बंद की गई थी क्योंकि तेल को ठंडा करना था ठीक है दोस्तो और अब तेल को ठंडा होने के बाद हम इसमें मिक्स कर देंगे एलोवेरा जेल और फिर से हम गैस को कर देंगे start इस तरह से और aloe vera gel mix करने के बाद हमें इसमें add करने है good health के full जिसमें बहुत से प्राकिर्थिक गुन होते है जो हमारे बालों को बहुत ही मजबूत बना देते है और अब हम इसमें डालेंगे good health के full और इसको अच्छे से बहुत अच्छे से mix करना बीच में तेल को बिल्कुल भी और अब हम इसमें मिक्स करेंगे फूल इस तरह से देखिएगा आई होब आपको वीडियो पसंद आएगी वीक में दो से तीन बार जब भी आप बालों को वाश करते हो इसे बाल वाश करने से एक खंटा पहले अच्छे से बालों में इस तेल की आपको मसाज करनी है और एक खंटे के पाद आपको हेर को वाश करना है कि आपको है झाल हमारा एलोवेरा आधा फ्राई हो चुका है और अब हम इसमें डाल रहे हैं फूल और इसको भी अच्छे से बहुत ही अच्छे से हमें पकारना है ताकि जो इसके पोशकतत्व है वह तेल में एड हो जाए मिक्स हो जाए अच्छे से कम से कम 10 से 15 मिनट तक इसको पकाईएगा और उसके बाद पकने के बाद हमें इसे अच्छे से ठंडा कर लेना है स्थिवं़ युप और दो आराए से कमेंप़ झाला है सुच्छे सह संहां जाए च्वणा में हमें जाएंपेंगान को नारा का दो बट बाप Nashville और अब हमारा तेल पक्कर बहुत ही अच्छे से तियार हो चुका है और अब हम इसे ठंडा भी कर चुके हैं इस तरह से देखिएगा कितना गाड़ा हो गया है और आप विक में जब भी हेल को वाश करो से पहले गंटा पहले आपको इसे बालों में अच्छे से लगाना है मसाज दिनी है बालों को रिजल्ट आप खुद पर खुद देखोगे द और यह देखिए कैसा पेश्ट बनाए है हमारा आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और रियली आपको ट्रस्ट नहीं होगा मैं भी यह लगाती हूँ कंटिन्यू मेरी हेर ग्रोथ बहुत अच्छी है और आप इसे किसी अच्छे से बोटल में यह जार में रख सकत हो खराब नहीं होगा यह फृीज में रखिए यह फ्रीज से बाहर रखिए को ठीक है दोस्तों इसके साथ विडियो पने से वहांस हूता है अज का ग्ाहर आप अपको वीडियो संद आई होगि है अगर पसंद आई हो तो प्लीज हमारी चैनल को सभ्राइब कर दीजएगा और वीडियो को लाइक करना मिलकुल मत भूलिएगा थैंक्यू